हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल STUDY ROOF EDUCATION में एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम भारत के भूगोल के अंतर्गत कुछ महत्वपूर्ण MCQ पर चर्चा करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और प्रतिदिन ऐसे ही अलग-अलग विषयों पर MCQ क्वेश्चन पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, गोविंद वल्लभ पंत जलाशय किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। रिहंद नदी के द्वारा उत्तर प्रदेश के सोनभद्र के निकट रिहंद बांध का निर्माण किया जाता है और इसी रिहंद बांध के द्वारा जिस जलाशय का निर्माण होता है उसे गोविंद वल्लभ पंत जलाशय कहा जाता है और यह उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरुणाचल प्रदेश में नामचा बरवा पर्वत श्रेणी के समीप भारत में प्रवेश करती है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी ब्रह्मपुत्र नदी। अगला प्रश्न है, अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी दिहांग। अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नदी को दिहांग के नाम से जाना जाता है, जबकि तिब्बत में इसे सांगपो और बांग्लादेश में इसे जमुना के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, तिस्ता मानस किसकी सहायक नदी है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी ब्रह्मपुत्र नदी। तिस्ता मानस ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप मांजुली किस नदी पर स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी ब्रह्मपुत्र नदी। ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित मांजुली द्वीप, जो कि भारत का सबसे बड़ा द्वीप है, वह स्थित है। यह भारत के साथ साथ विश्व का भी सबसे बड़ा द्वीप है। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप मांजुली किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी असम। अगला प्रश्न है, शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी कावेरी नदी। शिव समुद्रम जलप्रपात कावेरी नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, जोग प्रपात किस नदी पर निर्मित है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी शरावती नदी। जोग प्रपात को गरसोप्पा जलप्रपात या महात्मा गांधी प्रपात भी कहा जाता है और यह शरावती नदी पर निर्मित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी एस्चुरी बनाती है?
तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए नर्मदा नदी। अगला प्रश्न है, किस नदी का उद्गम बैतूल जिले के मुल्ताई नगर के पास होता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी ताप्ती नदी। ताप्ती नदी का उद्गम बैतूल जिले के मुल्ताई नगर के पास होता है। अगला प्रश्न है, भारत का एकमात्र नदी जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी माही नदी। यह भारत की एकमात्र नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। अगला प्रश्न है, उज्जैन का विश्व प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी क्षिप्रा नदी। याद रखिएगा, उज्जैन का विश्व प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम कर्नाटक के ब्रह्मगिरी पहाड़ी से होता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कावेरी नदी। कावेरी नदी का उद्गम कर्नाटक के ब्रह्मगिरी पहाड़ी से होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी को वृद्ध गंगा या फिर दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी गोदावरी नदी। गोदावरी नदी को वृद्ध गंगा या दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। अगला प्रश्न है, श्रीरंगपट्टनम और शिवसमुद्रम द्वीप किस नदी पर स्थित है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कावेरी नदी। श्रीरंगपट्टनम और शिवसमुद्रम द्वीप कावेरी नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, भीमा, मूसी, अमरावती, कोयना और दूधगंगा किसकी सहायक नदियाँ हैं? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए कृष्णा नदी। भीमा, मूसी, अमरावती, कोयना और दूधगंगा ये सभी कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी दो नदियाँ मिलकर भारत का दूसरा सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए गोदावरी और कृष्णा नदी आपस में मिलकर भारत का दूसरा सबसे बड़ा डेल्टा का निर्माण करती है। अगला प्रश्न है, मंजरा, वेनगंगा, पेनगंगा, वर्धा, प्राणहिता, इंद्रावती किसकी सहायक नदियाँ हैं? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी गोदावरी नदी। याद रखिएगा, मंजरा, वेनगंगा, पेनगंगा, वर्धा, प्राणहिता और इंद्रावती ये सभी गोदावरी की सहायक नदियाँ हैं। अगला प्रश्न है, पहली राष्ट्रीय जल नीति कब बनी? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ सतासी में।
और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, असम में ब्रह्मपुत्र नदी को किस नाम से पुकारते हैं? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ब्रह्मपुत्रा नदी। असम में ब्रह्मपुत्र नदी को ब्रह्मपुत्रा के नाम से पुकारते हैं, जबकि तिब्बत में इसे सांगपो, बांग्लादेश में इसे जमुना और अरुणाचल प्रदेश में इसे दिहांग के नाम से पुकारते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।